बाई आमरपाली का कल बर्डे था और उस बर्डे में तो आपने देखा ही होगा कि भोजपुरी के कितने बड़े सिलेब्रिटी आये थे लेकिन ताजुप की बात ये थी खेसारी लाल यादों ने दो समा बान दिया था डांस करके और डांस कराके पार्टी में चार चांद तो भई के सारी लाल यादों ने लगाया और आपको बता दें कि इस पार्टी में एक नई चीज ये हुई कि काजल रागवानी इस पार्टी में आई वैसे अमोमन हर पार्टी से दूर रहने वाली काजल रागवानी यहां दिखी और ताजब की ये बात है कि मीडिया में यह हमेशा कॉंट्रोवर्सी रहती है, भोजपूरी गलियारों में हमेशा ये कॉंट्रोवर्सी घुंगती रहती है कि काजल और आमरपाली में पढ़ती नहीं है लेकिन भाई दकपिल शर्वा शो पे भी आपने देखा होगा इन दोनों का रैपो काफी बैस था और यहां तो आप देखी रहे हैं वैसे आपको बता दें कि आमरपाली दूबे और खिसारी लाल यादों को लेकर हमेशा अफ़ाओं का बाजार गंग रहता है कि यह दोनों एक दूसरे के साथ काम नहीं करना चाहते या ये दोनों एक दूसरे के साथ काम करने को लेकर comfortable नहीं है वैसे आपको बता दें कि आमरपाली दूबे ने तो अपनी तरफ से हिंड दे दिया है कि अच्छी स्कृट मिली तो वो जरूर खेसारी के साथ काम करेंगी सेम थिंग खेसारी भी कहते हैं अब भाई खेसारी आमरपाली सभी के लिए तो हम यही कहेंगे कि हम दर्शक भी तो यही चाहते हैं कि आप दोनों एक कोई बहुत ही बहतरीन फिल्म में साथ में काम करें वैसे वो दिन दूर रही है वैसे आप दोनों की chemistry off screen इतनी गजब की लगती है तो on screen कितनी गजब की लगेगी वैसे मरद अभी बच्चा में भी आप दोनों की on screen chemistry हमने देख ही ली है खेर इन सब बातों को छोड़ते हैं और आगे party के मुद्दे पर आते हैं भाई इतनी शानदार party भोजपुरी इंडस्ट्री में बड़े दिनों बाद हुई एक्सपेक्ट तो ये किया था कि पवन सिंग की birthday party बड़ी शानदार होगी लेकिन पवन सिंग ने अपना birthday तो मनाया ही नहीं और अक्षरा अक्षरा इस party से नदारत रही सभी का एक ही सवाल था कि ये दोनों दिख क्यों नहीं रहे हैं तो भाई ये सुनने को मिला है कि ये दोनों इस वक्त मुंबई में ही नहीं थे इसलिए ये दोनों नहीं आए वैसे भी दो में से तो एक अपसेंट ही रहता जैसे अगर अक्षरा आती तो पवन ना आते पवन आते तो अक्षरा नहीं आती लेकिन सच मानिये इस पार्टी में किसी की कमी नहीं खली क्योंकि कमी खलने लाय कोई चीज थी नहीं यहां पर तो सब कुछ मौजूद था खुशियां, एंटर्टेन्मेंट हर एक जगे ऐसा लग रहा था कि भूचपुरी इंडस्ट्री में काफी अरसे बाद कोई पार्टी हुई है और पार्टी इतनी शांदारी होनी चाहिए तो चलिए हमें यकीन है आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा पसंद आया है तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए